नमस्कार विद्यार्थियों, मैं पंकज पांडे HINDI PARIWAR में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने फिर से उपस्थित हूं सीबीएसई class 10th की हिंदी बुक क्षितिज से बहुत प्यारी सी कविता लेकर, जिसका नाम है अट नहीं रही है और जिसके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। तो my dear students, आज के वीडियो में हम इस कविता के एक एक लाइन का बहुत ही आसान शब्दों में अर्थ सीखेंगे, भावार्थ समझेंगे। और इस कविता में कवि ने फागुन महीने की सुंदरता का बहुत ही खूबसूरत ढंग से वर्णन किया है। ये फागुन का महीना पूरे साल का सबसे प्यारा महीना होता है, क्योंकि इस महीने में सारे पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं, चारों तरफ रंग बिरंगे फूल खिल जाते हैं, प्रकृति की सुंदरता और बढ़ जाती है। और ये महीना फरवरी और मार्च के महीने में आता है और उस समय वसंत ऋतु का आगमन भी हो गया होता है, स्प्रिंग सीजन भी आ गया होता है, जिसके कारण प्रकृति की सुंदरता और बढ़ जाती है। ये पूरा वातावरण, ये पूरी धरती एक दुल्हन की तरह सज जाती है, एक दुल्हन की तरह सुंदर दिखाई देने लगती है। और इसी महीने में, फागुन के महीने में ही रंगों का प्यारा त्योहार होली और महाशिवरात्रि का पर्व भी बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। तो उसी फागुन के महीने की सुंदरता का वर्णन करते हुए कवि यहाँ कहते हैं कि अट नहीं रही है आभा फागुन की तन सट नहीं रही है। अट नहीं रही है का अर्थ है समा नहीं रही है, आभा का अर्थ है चमक, फागुन का महीना ये हिंदी महीने का एक नाम है, तन का अर्थ है शरीर, सट नहीं रही है मतलब समाहित नहीं हो पा रही है। कवि कहते हैं कि ये जो फागुन महीने की आभा है, सुंदरता की चमक है, वो हमारे शरीर में सट नहीं रही है, समाहित नहीं हो पा रही है। मतलब पूरे प्रकृति में इतनी सुंदरता फैली हुई है, इस प्रकृति की सुंदरता की जो चमक है वो हमारे शरीर में समाहित नहीं हो पा रही, मैं उसे अपने अंदर समा नहीं पा रहा हूं। घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। अब यहाँ कवि फागुन महीने को संबोधित करते हुए कहते हैं कि जब तुम सांस लेते हो, अब प्रकृति कैसे सांस लेगी? जैसे हम सांस लेते हैं तो हमारे नाक से हवा बाहर निकलती है, तो प्रकृति जब सांस ले रही है मतलब धीमी धीमी हवा चल रही है। तो कहते हैं जब धीमी धीमी हवा चलती है, प्रकृति सांस लेती है, तो वो फूलों की खुशबू, वो फूलों की महक, वो प्रकृति की सुंदरता पूरे घर घर में भर देती है।
उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। नभ का अर्थ है आकाश, और प्रकृति की ऐसी सुंदरता को देखकर सारे पंछी आकाश में उड़ने के लिए, आसमान में उड़ने के लिए बेचैन होने लगते हैं। और दूसरे अर्थ में कवि कहते हैं कि मेरा मन भी पंख लगाकर इस आसमान की सैर करना चाहता है, इस सुंदरता को देखकर आसमान में उड़ना चाहता है। आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही है। फागुन महीने की ऐसी सुंदरता से मैं अपनी नजरें चुराना चाहता हूं, अपनी नजरें हटाना चाहता हूं, तो मेरी नजरें इस सुंदरता को देखकर हट ही नहीं रही है। हरे भरे पत्तों से लदी हुई पेड़ों की डाल कहीं हरी दिखाई दे रही है तो कहीं लाल, कहीं पेड़ों के पत्ते हरे हरे नजर आ रहे हैं तो कहीं पेड़ों के पत्ते लाल लाल नजर आ रहे हैं। कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल। उर मतलब हृदय में, मंद मतलब धीमी, गंध का अर्थ है सुगंधित, पुष्प का अर्थ है फूल, माल का अर्थ है माला। तो कवि कहते हैं कहीं कहीं पेड़ों के हृदय में सुगंधित फूलों की माला नजर आ रही है, फूलों की माला लटक रही है, अर्थात पेड़ों में सुगंधित फूल खिले हुए हैं। पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। पाट पाट मतलब जगह जगह, शोभा श्री मतलब सुंदरता फैली हुई है, जगह जगह पूरे प्रकृति में सुंदरता फैली हुई है। चारों तरफ पेड़ पौधे हरे भरे नजर आ रहे हैं, फूल खिले हुए हैं, सुगंधित हवा चल रही है, पे पंछी आसमान में उड़ रहे हैं, चहचहा रहे हैं, फिर भी वो सुंदरता हमारे अंदर समाहित नहीं हो पा रही है। वो सुंदरता जगह जगह प्रकट हो रही है। यही ये प्यारी सी कविता समाप्त होती है। उम्मीद करता हूं आपको ये कविता पसंद आई होगी। अगर कविता पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे आगे आने वाले वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। मिलेंगे हम नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।